यह Bible in One Year का हिंदी प्रक्रण है 308 दिन आपके लिए निर्धारित दौड मैंने जीवन में बहुत से गलतियां की है और थोड़ा पच्चतावा भी है उनमें से एक है जब मैं 19 वर्ष का था तब बिना किसी प्रसिक्षन के एक दौड में भाग लिया सीमा दौड में यह marathon से थोड़ी लंबी थी और मुझे Cambridge शहर की सीमा पर दौड़ना था जिसमें अधिकतर जोते हुए खेट से गुजरना था पहले 14 मील तक मैं ठीक था इसके बाद मेरे शरीर का बहुत सा भाग प्रभावित होने लगा यदि पी मैंने एक उचित समय पर दौड़ पूरी की मुझे इसे पूरा करने में हफ्ते लगे प्रसिक्षन के बिना marathon दौड़ना बुद्धी का काम नहीं है इबरानियों के लेखक कहते हैं कि मसीही जीवन एक दौड़ दौड़ने जैसा है यह एक छोटी दौड़ से अधिक marathon की तरह है हम लंबी दौड दौड़ने वाले हैं इबरानियों 12 का 13 इसमें प्रसिक्षन, शेहनसीलता और अनुशासन की आवशकता है तुम निराश होकर सहस न छोड़ दो आज के हर लिखांच में आप देखेंगे कि आपको क्या करने की आवशकता है आपके लिए निर्धारित दौड दौड़ने के लिए और ऐसा करने का परिणाम क्या है बजन सहिता 125 का एक से पाँच तक मार्ग पर बने रहें और आगे बढ़ते रहें बहुत सहनशीलता के बिना कोई महान चीज कभी भी नहीं की गई सियना की सेंट कैथरीन ने लिखा सहनशीलता की पूणजी परमेश्वर पर भरोसा करना है जो यहवा पर भरोसा रखते हैं विसियोन परवत के समान है जो टलता नहीं वरन सदा बना रहता है यह कामना पर आधारित नहीं है बलकि परमेश्वर के चरित्र और सुरक्षा पर जिसमें हम भरोसा करते हैं परमेश्वर आपके साथ हैं, वह आपके लिए हैं, वह आपके उपर हैं, वह आपके अंदर हैं, वह आपके चारों और हैं यहुआ अपनी प्रजा के चारों और अब से लेकर सर्वदा तक बने रहेंगे। इस सुरक्षा पर आप अभी और सदा के लिए निर्भर रह सकते हैं। विश्वास परमिश्वर पर भरोसा सत्यनिष्ठा लाता है रोमियो 3 का 22 और बाकी का यह भजन सत्यनिष्ठ और दुष्ट के विशय में लंबे द्रश्टी कोण पर केंद्रित है। उनको यहवा अनर्थकारियों के संग निकाल देगा। जब हम मार्ग से भटक जाते हैं तब हम अपनी शांति खो देते हैं। भजन सहीता के लेखक की प्रार्तना है कि इसराइल को शांति मिले। नयानियम इबरानियों 12 का 1 से 13 तक लगातार बने रहकर दौड में दौडिये। एक दौड है जिसमें आपको दौडना है और धीरज के साथ दौडना है। इस दौड में आपके पास महान प्रोचसाहन है। आपको गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए हैं। ये विश्वास के पुरुष और महिलाएं हैं। इबरानियों, ग्यारा में उलेखित सभी लोग मर चुके हैं, लेकिन गवाह जो हमें घेरे हुए हैं, उनमें वे भी शामिल हैं, जो अब भी जीवित हैं, जो विश्वास के उधारन हैं, हर पल रोकने वाली वस्तु और उलजाने वाले पाप को दूर करके। इस दोड के दोडने में कठिनाईयां और चुनोतियां आएंगी, ऐसी चीज़े हैं, जो रास्ते में आपको ठोकर खिला सकती हैं, हर एक रोकने वाली वस्तु और उलजाने वाले पाप को दूर करके। प्राचीन विश्व में धावक दोड के लिए कपड़े उतार कर लंगोट में आजाते थे, बहुत से कपड़े उनकी दोड में भादा ढालते थे, यह एक नमूना है कि ना केवल पाप से छुटकारा पाएं, बलकि दूसरे व्यावधानों और अर्चनों से भी। जैसा कि हेंरी नुवान लिखते हैं, यदि मैं अपने जीवन को उन चीजों से ढख दिये जाने दूँ, जो शीघर करनी हैं, तो शायद से मैं कभी भी उन चीजों तक ना पहुँचूं, जो जरूरी हैं। सफलता पूर्वक दौड को दौडने की पूंजी है, इशू पर अपनी निगाहें टिकाए रखना, जहां पर एक धावक देखता है कि वह उनकी सफलता की पूंजी है, अच्छे धावक अपनी आँखें अंतिम रेखा पर लगाए रखते हैं। इशू जिसने उस आनंद के लिए जो उसके आगे रखा था, लज्जा की कुछ चिंता ना करके कुरूस का दुख सहा और परमेश्वर के सिहासन के दाहिनी और जा बैठा। अपने पाओं के लिए सीधा मार्ग बनाने का एक मात्र तरीका है, लक्ष की और देखते रहना, अपने पैरों को देखने के बज़ाए, अपनी आखें इशू पर केंदरित रखिए, क्योंकि हर एक बार अंदर रखना उनकी और दस बार देखने के बराबर है। मसी के अनुयाई के रूप में आप बहुत सा विरोध, आलोचना और नकारात्मक चर्चा ग्रहन करेंगे, लेकिन यह उनकी तुलना में कुछ भी नहीं है, जो इशू ने आपके लिए सहा। विश्व के करता और सिध करने वाले इशू की और ताक्ते रहें, जिसने उस आनंद के लिए जो उनके आगे रखा था, लज्जा की कुछ चिंता ना करके क्रूस का दुख सहा और परमेश्वर के सिहासन के दाइनी और जा बैठा। आपकी सहनशीलता की पूंजी है, उन पर ध्यान करिये, जिसने अपने विरोध में पापियों का इतना विरोध सहलिया कि तुम निराश होकर साहस ना छोड़ दो। एक सफल दोड दोडने के लिए प्रशिक्षन की आवशक्ता है, प्रशिक्षन कठिन काम है, इसमें अनुशासन की आवशक्ता है और यह थोड़ा दर्दनाग भी हो सकता है। यहाँ पर लिखक माता-पिता के उस चित्र का इस्तिमाल करते हैं, जिसमें वह अपने बच्चों को अनुशासित करते हैं। वह आगे कहते हैं, तुम दुख को ताड़ना समझ कर सहलो। परमेश्वर तुम्हें पुत्र जानकर तुम्हारे साथ बरताव करते हैं। वह कौन सा पुत्र है जिसके ताड़ना पिता नहीं करता। यदि वह ताड़ना जिसके भागी सब होते हैं, तुम्हारी नहीं तो तुम पुत्र नहीं पर व्यविचार की संतान ठहरें। फिर जबकि हमारे शारिरिक पिता भी हमारी ताड़ना किया करते थे और हमने उनका आदर किया तो क्या आत्माओं के पिता के और भी अधीन ना रहें जिससे हम जीवित रहें। परमिशुर आपकी भलाई के लिए आपको प्रशिक्षित कर रहे हैं ताकि आप उनकी पवित्रता में भागी हो जाएं। यह शायद इस समय दर्दनाक लगे लेकिन बाद में निश्चित ही लाब होगा जो उनको सहते सहते पक्के हो गए हैं। बाद में उन्हें चैन के साथ सत्यनिष्ठा का प्रतिफल मिलता है। निरंतर दौडते रहिए इसलिए धीले हातों और निर्बल घुटनों को सीधे करिए और अपने पाओं के लिए सीधे मार्ग बनाईए कि लंगडा भटकना जाए पर भला चंगा हो जाए। परमिश्वर मेरी सहायता कीजिए कि अपनी संतान के रूप में मुझे सिखा रहे हैं। होने दीजिए कि मैं आपकी पवितरात्मा में सहभागी रहूं और सत्यनिष्ठा और शांती के फल उत्पन्द करूं। अफल व्यवसाय और ग्लोबल व्यापार का एक देश था। इसमें समकालीन भावनाय हैं जैसा कि केन कोस्टा अपनी पुस्तक में वरणन करते हैं। परमेश्वर कार्य करते हुए सोर प्रदेश के सारी आर्थिक और वानिजिय लेंदेन का केंद्र था। सोर आसानी से लं यहां आकरशक है और यहां इसे बहुत ही प्रलोभी बनाता है। पैसा कमाना, राज को बनाना और सुख विलास आकरशित करता है। और लोगों का इस्तेमाल करने लगा। यहां तक की दास का व्यापार करने लगा। सफलता पूर्वक दौड दौडने के लिए हर एक रोकने वाली वस्तू और उर्जाने वाले पाप को दूर करके वह दौड जिसमें हमें दौडना है धीरच से दौडएं। सोर का पाप था घमंड, मौजमस्ती और स्वयम सक्षमता। वहां पर विश्वास घात होता था और गुलामों को बेचा जाता था। यहेजगेल चेतावनी देते हैं कि परमेश्वर का न्याय देश पर आएगा, इसका घमंड, इसका पतन ठहरेगा, सोर ने घमंड किया, मैं सरवांग सुन्दर हूँ। लेकिन परमेश्वर चेतावनी देते हैं, जिस दिन तु डूबेगी, उसी दिन तेरी धन संपती, व्यापार का माल, मलाह, मांजी, जुडाई का काम करने वाले व्यापारी लोग और तुझ में जितने सिपाही हैं और तेरी सारी भीड भाड समुदर के बीच गिर जाएग नबुकतनेसर ने पूरी तरह से सोर को नश्ट नहीं किया, लेकिन महान एलेक्जांडर ने 332 बीसी में इन वचनों को पूरा किया व्यापार करने पैसा और उपभोगता का माल आधुनिक उपभोगता केंदर के समानांतर लगता है विशेश रूप से इस मौसम में जैसे ही हम क्रिसमस की और जा रहे हैं हमें याद रखने की आवशक्ता है कि ये चीजें चाहे कितनी फुसलाने वाली लगें, वे शन भंगूर है फस मत जाईए, अपनी आखें इशू पर लगाईए जो आपके विश्वास के करता और लिखने वाले है हर उस चीज को दूर कीजिए जो रोकती है और वह पाप जो उलजाता है धीरज के साथ उस दौड को दौड़िये जो आपको दौड़नी है परमेश्वर मेरी सहायता कीजिए कि धीरज के साथ उस दौड को दौड़ू जो मुझे अवश्य ही दौड़नी है अपनी आखें इशु पर लगाए रखों और कभी नहीं ठकों और निराश नहों। अपनी जीवन को उस चीज से ढग दिये जाने दू जो शीगर करनी है तो शायद से मैं कभी भी उस चीज तक ना पहुंचू जो जरूरी है आज का वचन इस कारण जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए हैं तो आओ हर एक रोकने वाली वस्तू और उलजान करने वाले पाप को दूर करके वो दौड जिसमें हमें दौडना है दीरच से दौड़े और विश्वास के करता और सिद्ध करने वाले ईशो की और ताकते रहें जिसने उस आनंद के लिए जो उसके आगे धरा था लज्जा की कुछ चिंता ना करके क्रूस का दुख सहा और सिहासन पर परमेशर के दाहिने जा बैटा इबरानियों बारा एक से दो